हेलो गाइस वेल्कों बेक टुमाइ यूटूब जैनल टेक्निकल राशूद प्लॉग आप लोगों को पता चल चुका होगा कि बीजी एम आई इंडिया में बैन हो गया है कि क्या हो गया मैं पूरी इंफर्मेशन आपको वीडियो के एंट तक बताऊंगा तो पूरे वीडिय पूरी इंफर्मेशन है कि हा लोगे ब्लोग बताने वालों कि कि यह प्ले स्ट से यह कि आप लोग बीडियो को देखते रहिएगा जो की फर्स्ली विजट करें चैनल को सब्सक्काइब करदेजा장 यह सबसे पहली बात है कि band नहीं हुआ है ठीक है क्योंकि यह remove किया गया है play store और app store से अभी कोई भी government की chit नहीं आई हुए है पर इतना सुनने में आ रहा हुआ है कि play store को higher authorities ने एक notice भेजा है कि PUBG, मतलब BGMI को remove कर दीजे अपने app से तो मतलब थोड़े से chances हैं कि यह band हो सकता है बहुत ही कम chances हैं कि मतलब band नहीं होगा तो पूरी information देए PUBG new state still remain unavailable in India BGMI maker craft and says it is investigating the matter matter को investigating कर रहे है PUBG mobile remain banned in India since 2020 क्योंकि PUBG mobile 2020 से banned है तो battleground mobile India BGMI has mysteriously disappeared from an Indian space पे Google Play और app store the game was launched last year after its previous iteration PUBG best banned in 2020 उसके बाद में यह हमारा हुआ था है इसमें क्या हुआ कि timing or removal is not considered मतलब कुछ भी इसकी कोई information clearly नहीं है कि अभी क्या है इसको remove किया बस play store और app store से इसको हटा गया काफी news में आ रहा है देखिए इंडिया block battle royal game BGMI two year after PUBG ban PUBG के ban होने के बाद भी BGMI भी ban कर दिया गया क्योंकि कुछ higher security reasons की वज़े से यह हमारा play store से remove कर दिया गया है और app store से काफी और भी app है उनको भी remove करते हैं उनको तो पूरी clean chat मिल चुकी कि आप लोग को आपका app हटाया जा रहा है भी BGMI के थोड़े 10 to 20% chances हैं कि भी दुबार आ सकता है पोस्ट गवर्मेंट order गूगल पे अपल स्टोर स्टोर टेक डाउन PUBG न्यू अपता है पेटलगरंड वाइल इंडिया दा पॉपलर गेम क्राफटन विच रिसेंटली क्रॉस 100 मिलियन उजर इंडिया विच बिन पुल्ड फ्रॉम दे गूगल प्ले स्टोर ये देखिए इंडिया इंडिया एक स्टोर की भी न्यूज आई हुए कि पोस्ट गवर्मेंट और एपल को और गूगल प्ले स्टोर को इन्होंने अभी एक ओर्डर दिया है गवर्मेंट का पूरा अभी न्यूज नहीं आया हुए गवर्मेंट ने सीधे डारेक्ट प्ले स्टोर और उनको सीधे डारेक्ट नोटेज बेजा है कि आप लोग इसको हटा दीजे क्योंकि बहुत ज़्यादा अनसर्टिनेटी और एक हाई सिकरेटी रीजन्स की वज़े से कुछ रीजन्स हैं जो कि अभी तक रिविल नहीं किये गए हैं तो इस वज़े से उन्होंने इसको सीधे डारेक्ट सीधे एप प्ले स्टोर और उस एप स्टोर से उन्हों को बोल दियागी कि हटा दीजे तो ये गाईस अब लोग के लिए बहुत ज़्यादा बैड निउस है PUBG वालों के लिए जो कि BGMI बहुत ज़्यादा खेलते थे बहुत अच्छी प्लियर थे काफी लोग चांसिस तो देखिए क्या हो सकते हैं थोड़ा बहुत कुछ इसका चेंज होना चाहिए पर बैंड नहीं होना चाहिए रीजन्स हैं रीजन्स के वज़े से अगर हटा सकते हैं ठीक है पर कुछ टाइम लेकर हटा दीजे फिर उसके वाद दुबारा से रख दीजिए मैं सपोर्ट में हूँ BGMI वालों के क्योंकि काफी महनत करके वो लोग एक प्लैटफर्म तक पहुंचे थे तो उनका काफी लोगों का अमाउंट था जो की इन्वेस्ट किया हुआ था होने काफी लोगों का बहुत ही अदब थी तो आई होब गाईस आप लोगों वीडियो अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब पर देना चैनल को और पूरा सपोर्ट है वाई आप लोग के लिए कि पबजी भैन नहीं हो दुबारा से तो प्लीज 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 गाईस सब्सक्राइब मैं चैनल टेक्निकल राजपूत ब्लोग और प्राइब वैल आइकन फॉर मोर नोटिफिकेशन और जिससे कि आप लोग के और कोई भी न्यूस आएगी बीजी एमाई से रिलेटेड मैं आप लोग तक पहुँचा दूँगा और थैंक यू गाईस और वीडियो को वीडियो को सेयर कर दीजिगा जिससे सब तक इन्फरमेशन पहुँच जाए कि बीजी एमाई की पूरी रियल सच्चाई क्या है कि बैंड हुआ है कि क्या हुआ है काफी नियूस आ रही है थैंक यू गाईस